मैं एक साधारण व्यक्ति हूँ, गृहस्थ हूँ। कभी कभी नहीं, रोज दारू पी लेता हूँ, बैल कुबैल भी कर लेता हूँ, जुआ ताश भी खेल लेता हूँ। बहुत से ऐब मेरे भीतर हैं। Baba Ji, क्या मैं परमात्मा तक पहुँच सकता हूँ? नाम न बोलने की आज्ञा हुई है। मैं तेरे जाम का मोहताज नहीं, मैं तेरे जाम का मोहताज नहीं, मेरा साकी मुझे आँखों से पिला देता है। मैं तेरे जाम का मोहताज नहीं, मेरा साकी मुझे आँखों से पिला देता है। शराब पीते हो, अच्छा है, छोटा स्वाद न चखोगे, बड़े स्वाद की तलब कैसे पैदा होगी। पी ही लेते हो तो कोई बात नहीं, सबसे पहले पीते जाना, छोड़ना मत। छोड़ना क्या है? ये जो प्रायश्चित तुम कर रहे हो। ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन। ये तो मगनता है।
मीरा को कोई और तलब लगती है, तुम्हें कोई और तलब लगती है, लेकिन तलब लगती है, मुझे सिर्फ़ इसकी ज़रूरत है। तलब लगनी चाहिए, तलब की दिशा तो मैं बदल दूँगा, घबराओ मत। स्वाद जगना चाहिए शराब का। मुझे खुशी है कि तुम पीते भी हो, नहीं तो मुझे पिलानी पड़ते कि देखो ऐसा होता है नशा। हम इशारा करते हैं, वो रहा सूरज, वो रहा चंद्रमा, लेकिन इशारा हमारा काफ़ी इधर छूट जाता है। इशारा तो करना ही पड़ता है ना। इशारा तुम पहले से लिए हो दारू पी के, बस आधा काम हमारा खत्म हुआ, बाकी का आधा हम कर लेंगे। तुम्हारा काम तुम किए जाओ, हमारा काम हम किए जाएँगे। लेकिन तुम्हारा काम तो तुम किए जाते हो, प्रायश्चित छोड़ दो भाई, पियो, प्रायश्चित मत करो। तुम कोई बुरा थोड़े ही किए जाते हो। हमारे जो आनंद की बात हम करते हैं, अखंड आनंद की बात, उसी की तो ही तुम बात करते हो, छोटे रूप की। बड़ा रूप हम बना लेंगे, तुम चिंता मत करो। बस तुम्हें तरब लग गई, इतना काफी है। हमें समझाने का सलीका तो आया। अब तुम पूछते हो कि Baba Ji उसका स्वाद कैसा होता है, तो हम बता पाएँगे कि तुम शराब पीते हो, जितना इसमें नशा होता है उससे अनंत गुना ज़्यादा, लाखों करोड़ों अरबों खरबों गुना ज़्यादा। हमारे पास एक मिसाल आ गई, नहीं तो हमें समझाना बहुत मुश्किल हो जाता। कुछ तो बैल करो जो हम समझाने में आसान माने। कोई संभोग में रत होता है तो वह समझा सकते हैं। ब्रह्मचारी आदमी को मैं जल्दी जल्दी पास नहीं आने देता। अरे तुम्हें एक शूद्र का अनुभव ही नहीं, विशाल समझाऊँगा कैसे? तुम जाओ भाई, किसी और से ज्ञान ले लो, मेरे पास ज्ञान देने की तुम्हारे पास कोई मेरे पास इशारा नहीं है। कोई तो इशारा हो जिससे मैं तुम्हें समझाऊं कि वो है क्या। कुछ तो बैल करते हो गए जिसकी पराकाष्ठा पे मैं तुम्हें समझा पाऊंगा। और जो बिल्कुल परम पवित्र होता है, सबसे मुश्किल व्यक्ति वह होता है हमारे लिए। वो जितना शरारती होता है कृष्ण भगवान जैसा, उसको समझाने में बड़ा मजा आता है। किसी तरफ से समझा लें उसको, छेड़छाड़ के मस-, मसले में सुलझा लें, चोरी के मसले में सुलझा लें, सब कुछ करता है वो। इसलिए हमें सबसे प्यारा वो लगता है। जैसा ही कोई किसी ने कहा कि मैं परम बदमाश हूं, हम खूब खुश होते हैं कि चलो मजा लेने का एक किनारा तो है तुम्हारे पास, जिसको कई गुणित करके तुम्हें समझाया जा सकता है, अन्यथा तुम्हें पता ही नहीं पाएगा कि मैं बात काहे की कर रहा हूं। पीते हो कोई बात नहीं। एक ग्रामीण व्यक्ति शहर में चला गया अपनी लड़की की शादी के लिए एक लड़का देखने। लड़के के घर चला गया। चाय पानी की औपचारिकता निभा के लड़के को बुलाया गया। लड़का देखने में सुंदर था, रूप रंग से बलिष्ठ था, शरीर से डील ढाल अच्छी थी, डील डोल ठीक थी, सुंदर लगा देखने में। पूछने लगे बाप से कि कोई बैल सैल तो नहीं बच्चे में? कहता नहीं, बैल तो कुछ भी नहीं है, हाँ मस्ती के लिए कभी-कभी शराब पी लेता है। और कोई बात नहीं, मस्ती के लिए कभी-कभी शराब पी लेता है, मस्ती के लिए कभी-कभी छेड़छाड़ कर लेता है आती जाती लड़कियों से। अब इसको छेड़छाड़ का पक्का ढंग बना रहा हूं मैं, इसलिए शादी करने जा रहा हूं। छेड़ता है ना, और और कुछ नहीं। किस्मत काम करती है, थोड़ी ताश वगैरह खेल लेता है, लेकिन सदा जीत के आता है। अच्छा है, कमाई का ज़रिया बहुत बढ़िया है। लोगों को नौकरी नहीं मिलती, इसे काम नहीं करना पड़ता, मज़े से कट जाता है वक्त, शाम को पोटली भी अच्छी लेके आता है। बाप तो घबराया लड़के का। देखिए, दुष्चरित्रता का बखान कितनी सुंदरता से किया गया। ढंग होना चाहिए कहने का। चोर माखन चोर, चित्त को चुरा ले, माखन चोरी करता करता, और चित्त को ऐसे थोड़ा चुराया जाता है। चित्त चुराना सबसे मुश्किल काम है, लेकिन शुरुआत तो माखन को चोर के ही करनी पड़ेगी ना। पहले माखन चोरी करेगा, पहले अपने घर से चोरी करेगा, फिर पड़ोसी के घर से चोरी करेगा, फिर चित्त चोर बन जाएगा। और देखिए, ये आज मैं देखता हूं कितने सुंदर स्टेज लगे हैं इस चित्त चोर के वर्णन के अंदर। ऐसी सुंदर रसपूर्ण कथाएँ भगवान श्री कृष्ण की। और वो माताएँ जो चाहती हैं कि मेरा बच्चा चोर ना बने, झूम झूम जाती हैं। कोरेक्टर का वर्णन करने वाला चाहिए। गुंडागर्दी को भी हम सुंदर ढंग से प्रस्तुति कर कर चाहिए, वर्णन करने वाला चाहिए। अच्छा प्रस्तुति देने वाला हो तो बड़े से बड़े गुंडे को सुंदरतम व्याख्यायित कर सकता है।
घबराओ मत। ये कृत्य हैं और कृत्य करो, मैं तुम्हें नहीं रोकता। रोकूँगा तो पश्चाताप करने से रोकूँगा कि कृत्य करके पश्चाताप मत करना। देखिए, छेड़छाड़ करोगे, इससे अंदाजा होता है कि मर्द हो। ऐसे तो नहीं ना कि विवाह करके झांसा दे के ले आए, मर्द नहीं तो छोड़ दी। ये नामर्दगी का सबूत है, बलहीनता का सबूत है। आप लड़की की शादी करने के लिए वर को देखने जाते हो तो क्या पूजा करने के लिए देखना आता है? पूजा करेगा, छेड़छाड़ ही तो करेगा। अर्थों को तुम बड़े शालीन ढंग से प्रयोग करते हो। दुनिया बड़ी विकृत हो गई है तुम्हारे आध्यात्मिक संतों के प्रवचनों के कारण। जिस दिन दुनिया बिल्कुल महावीर की तरह नग्न हो जाएँगे दुनिया के लोग, तो नग्नता बुरी बात नहीं होगी। छेड़छाड़ पूजा के योग्य होगी। इसी से तो ही उत्पत्ति होती है सृजना की। इसी ही से तो भगवान कृष्ण का जन्म होता है। एल्बर्ट आइंस्टीन, माइकल फैराडे जैसे लोग उत्पन्न होते हैं। हम एल्बर्ट आइंस्टीन, माइकल फैराडे जैसे लोगों का भोजन खींच के तिजोरियों में बंद कर देते हैं और भूख से मर जाते हैं होने वाले माइकल फैराडे, एल्बर्ट आइंस्टीन। तुम क्या गारंटी दे सकते हो कि ये जो बच्चा भूख से मर गया, कल को एल्बर्ट आइंस्टीन या माइकल फैराडे या स्टीव हॉकिंस हो सकता था? आपको कुछ पता नहीं है। बस आप तो सिर्फ पैसे को कैद करने की पागलपन की दौड़ में मस्त हो।
आपको कुछ सूझता ही नहीं। शराब पीते हो, बिल्कुल पीते रहो। हल्का सा लक्षण तो है ना हमारे समझाने के लिए। हम क्या बताएँगे आपको? जब आप ईश्वर की व्याख्या पूछोगे, हमारे लिए उस व्याख्या को करना सरल हो जाएगा। हम कह पाएँगे कि जो आनंद शराब पीने से मस्ती आती है, उससे करोड़ों गुना, अनंत गुना ज़्यादा मस्ती वहाँ आएगी उस तल पे। जो क्षणिक का आनंद सुख तुम्हें अंतरंग क्षणों में आता है, उससे अनंत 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 गुणा उस तल पे जब पहुँच जाओगे तो आएगा। जो सुगंध का आनंद आप इस संसार के छोटे से उद्यान में अनुभव करते हो, वहाँ परम सुगंधी बरस रही होगी, बारिश हो रही होगी। ये छोटी सी वीणा का झंकार सुन के जो तुम मुग्ध हो जाया करते हो, तुम्हारी आँखें बंद हो जाया करती हैं, वहाँ तो तुम्हें होश में लाना ही बड़ा मुश्किल हो जाएगा। रामकिशन कोई सात आठ वर्ष के होंगे, खेत में जा रहे, ऊपर से हंसों की कतार, एक कतार निकल गई। इतना सुंदर दृश्य क्या देखा उन्होंने, गिर पड़े, घंटों पड़े रहे। जब होश में आए तो आँखों में आँसू थे। क्या हुआ? ये दृश्य उस तल को छू गया, ये दृश्य उस तल पर ले गया जिस तल पर भगवान कृष्ण पहुँच जाते हैं मुरलिया बजाते बजाते। बंसरी तो आज बंसरी वादक भी बहुत बजा रहे हैं, लेकिन कृष्ण की बंसरी में बंसरी के पीछे की जो रास थी, महारास थी, वो उनके भीतर नहीं होता। इसीलिए तो उनकी बंसरी में इतना लुत्फ नहीं आता। कृष्ण की बंसरी को सुनकर गोपियाँ भी भाग आती थी और यहाँ तक कि गायें भी भाग आती थी, पशु भी आ जाते थे सुनने के लिए, इतनी मंत्र मुग्ध कर देती थी। तुम्हारे इन पाखंडी आध्यात्मिक गुरुओं के पीछे मत लग जाना। संसार का वैभव भी खो दोगे और उस विशाल की प्रगाढ़ता में भी जाने से वंचित रह जाओगे। छोटे आनंद को अगर चखते हो तो बंद मत करो। हमें एक पैमाना मिला, मेजरमेंट मिला। जुआ खेलते हो कोई बात नहीं, जुएबाज तो हम ढूंढते हैं। कंजूस व्यक्ति ईश्वर तक नहीं पहुँच सकता। जो पैसा ही दाव पे नहीं लगा सकेगा वो अपनी आत्मा को दाव पे कैसे लगा देगा? स्वयं को दाव पर कैसे लगा देगा? जो पैसा ही नहीं लुटा सका सिर कैसे कटा सकेगा? बनियों की कोई आवश्यकता नहीं, व्यापारियों की कोई आवश्यकता नहीं। व्यापारी तो अक्सर छलावा देते हैं, हमने देखे टेबल के नीचे से संसार के लोगों को रिश्वत दे के काम कराने का उनका प्रगाढ़ बन चुका है एक जीवन का ढंग। जो भी कुछ कराते हैं टेबल के नीचे से रिश्वत दे के करवाते हैं। वही फार्मूला भगवान पर बरतते हैं, लालच देते हैं। संसार के शब्दों में बढ़िया प्रस्तुति के लिए शब्द गढ़ लेते हैं। मन्नत होता है वो रिश्वत, आदत पड़ी हुई है, रिश्वत लेने देने की आदत पड़ी हुई। और ये समझते हैं कि रिश्वत देने से भगवान हमारा काम पहले कर देंगे। भाई चोरे भी पाल लेते हैं, ये पंडित पुरोहित। उजर की पीते थे मैं और जानते थे कि हाँ। उजर के ही पीते थे मैं और जानते थे कि रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। पता है फिर ये रिश्वत है। भगवान तक को हम रिश्वत देने से जरा भी संकोच नहीं करते। पिता कहने लगा पुत्र से कि बेटा, तुम्हारी शिकायत आई है। पुत्र कहने लगा, पिताजी, क्या शिकायत आई? शिकायत आई है बेटा कि तुम लड़कियों को छेड़ते हो। ऐसे नहीं किया करते पुत्र, तुम्हारा करेक्टर खराब हो जाएगा, चरित्रहीन हो जाओगे। बच्चा कहने लगा, फिर मैं क्या करूँ? उम्र ही जवान हूँ, मैं सोलह बरस का क्या करूँ? तो बेटा, किसी भी स्त्री को अपनी माता समझो। बच्चा कहता, पिताजी, उस उससे आपका करेक्टर खराब नहीं हो जाएगा। क्या तुम्हें अपनी ही पड़ी रहती है सारे दिन? मेरी तरफ़ भी कुछ ख्याल करो। सभी को माता समझना शुरू कर दूँगा तो आपकी मौज लग जाएगी। ऐसा मत करो पिताजी, मेरी उम्र का भी तो ख्याल करो। सब कुछ अपने पाले में डाल लेना चाहते हो। मैं भी तो सोलह बरस का हो गया हूँ। शराब पी रहे हो, चलेगा। देखिए, किसी जैन मुनि के आश्रम में जाके ये बात मत बोल लेना। वो खुद तो पहले से ही मूंड मुंडाए रहते हैं, बचने के लिए। किस चीज़ से बचने के लिए ये नहीं बोलूँगा।
आप उस आश्रम में जाके ऐसी बातें मत करते ना, वहाँ ऐसी बातें करना मना है। मेरे पास चलेगा। शराब पीते हो, पी लो। मस्ती की झलक ही ना देखी तो मैं तुम्हें इसकी विशालता कहाँ दिखा पाऊंगा? अरे मेरी मौज बन गई, मुझे तुम्हें समझाने में कठिनाई नहीं आने को है। अब मेरा वक्त कम लगेगा। उदाहरण देना बड़ा स्पष्ट हो गया। बस मैं कहूंगा शराब पीते हो, जितना नशा आता है उससे अनंत गुना, करोड़ों गुना ज्यादा उस ईश्वर के तल पर मजा है। अंतरंग संबंधों में जाते हो तो आपको बता पाऊंगा। अरे जिसने स्वाद ही न चखा उसे परम स्वाद की व्याख्या क्या खाक करूंगा। इन पंडितों पुरोहितों ने तुम्हारे कीमती क्षण को बर्बाद किया है। ये कहते हैं कि बीती जाए उमरिया, ले लो प्रभु का नाम। मैं कहता हूं कि बीती जाए उमरिया, मत जाओ इनके धाम। इस उमरिया का लाभ उठाओ। अरे मैं कैसे समझा पाऊंगा तुम्हें जब तुम मेरे पास अंत क्षण में आओगे कि नहीं मिला बाबा, मिला जल के मिले, चमक जाता है काले बादलों के बीच में, कौंध जाती है बिजली की चमक, रास्ता थोड़ा सा दिखाई पड़ता है, आगे क्या करूं, रुक गया। अब बादल भी नहीं, बिजली भी नहीं चमकती, रास्ता दिखाई ही नहीं देता। अब बताओ बाबा मैं क्या करूं? मेरे पास अक्सर ये केस आते हैं, रुके ढले बेचारे सब मेरे पास इकट्ठे हो जाते। जैसे मैं कोई पीजीआई या एम्स छोटे छोटे केस ये बोधिधारी निपट लिया करते हैं। लेकिन जो कूड़ा इनके दिमाग में भर देते हैं, वो साफ़ मुझे करना पड़ता है। मेरा काम आसान हो जाएगा अगर तुम में पहले से ही ये गुण है तो। जुआ खेलते हो, मेरे लिए बहुत बढ़िया बात है। पैसा दांव पे लगा पाओगे तो फिर सिर भी दांव पे लगा पाओगे। शीस दिए ले जाए, प्रेम न बाड़ी उपजे, प्रेम न हाट बिकाए, राजा परजा जही रुचै, शीस दे ले जाए। इतना बड़ा जुआ तुम तभी तो खेल पाओगे जब तुमने छोटा जुआ खेला हो। अरे भाई, कुछ पैसा टका दाव पे लगाया होगा और जीते हारे होगे, कुछ दाव पे लगाने की हिम्मत तो है। लालची और वणिक व्यापारी लोग मुझे नहीं चाहिए। रुपए की चीज लेनी है और सवा रुपया कमाना है, ऐसे व्यक्ति मेरे पास आना है। मेरे मसले में कुछ मुनाफा निकालने को नहीं है, गंवाने को सब कुछ है, गंवाने को सब कुछ है। महावीर अगर नग्न हो जाते हैं तो तुम्हें कुछ इशारा देने के लिए नग्न हो जाते हैं। वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे वस्त्र तक उतार लूँगा। ईश्वर के सम्मुख नग्न होकर ही जाया जा सकता है। अगर तुमने कुछ भी छुपा लिया, ईश्वर से तो छुप ना सकेगा। तुम अपने मन में छुपा लोगे, वो बात अलग है। यानी झूठ भ्रम की माया जाल अपने आसपास ले आओगे, जिससे कुछ छुपाया नहीं जा सकता, उससे छुपाने की कोशिश कर लोगे, तुम ना पहुँच पाओगे। अगर ईश्वर के सामने नग्न प्रदर्शित नहीं हो सकोगे बड़ी सुंदर परंपरा है ईसाई धर्म के आगे। चर्च में जाके एक पर्दा होता है, उस तरफ पादरी खड़ा होता है, इस तरफ एक्यूज्ड होता है, प्रेयर करने वाला प्रार्थी, और उसको बोलना होता है कन्फेशन। महात्मा गांधी ने एक शब्द लिखा है, confession of errors is like a broom that sweeps away dirt and makes a surface cleaner than before. Confession of errors, अपनी गलतियों का स्वीकृत कर लेना। Confession of errors is like a broom, उस झाड़ू की तरह है, that sweeps away dirt and makes the surface cleaner than before, जो तुम्हारी सरफेस सतह के ऊपर जमी हुई धूल को पोंछ देती है और पहले से भी ज़्यादा स्वच्छ बना दिया करती है, धूल रहित कर दिया करती है। तो वह व्यक्ति अपने गुनाह बोलता है कि हे प्रभु, मैंने ये ये गुनाह किए। दूसरी तरफ पादरी होता है, वो पादरी को ईश्वर का स्वरूप समझ के अपने कन्फेशन करता है। बीच में एक पर्दा होता है और पादरी बड़े होशियार, सुबह से शाम तक सैकड़ों लोग आएंगे और अपनी मवाद निकालेंगे, सारी बदबू, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, सब कुछ बोलेंगे, अपनी बदबूदार सारी बातें। तो पादरी शाम तक पागल होने को है अगर समझदार नहीं है तो। लेकिन पादरी समझदार होते हैं, वो चुपके से खिसक जाते हैं, बीच में पर्दा लगवाते ही तो हैं। कौन सुने इस पागलपन को? तुमने जुआ खेला होगा, हारे तुम जीते तुम, मैंने क्या लेना है। वो चुप करके खिसक जाते। नहा धो भी आते हैं, रोटी पानी भी खाते हैं, और आने वाले कन्फेशन किए जाते हैं, बोले जाते हैं, वो सुनता नहीं, होता ही नहीं वहां। अगर सबकी बकवास सुनेगा तो शाम तक वो पागल हो जाएगा। बचपन में मैंने एक फिल्म देखी थी, नाम भूल गया, तो उसमें एक स्त्री की कहानी दिखलाई गई जो कि हॉस्पिटल में नर्स होती है।
मेंटल पेशेंट्स उसके पास आते हैं, मेंटल हॉस्पिटल में वो एक सेविका के रूप में काम करती है। तो कुछ जवां लड़के आते हैं जिनके दिमाग में कुछ फर्क हो गया होता है और वो उसकी शक्ल सूरत देख के उन पे मुग्ध हो जाती है और सेवा करते करते वो उनके प्रेम में पड़ जाती है। स्वाभाविक है, आदमी स्त्री का प्रेम स्वाभाविक है। लेकिन हमारे साहेब तो आज प्रेम के ऊपर प्रतिबंध लगाए जाते हैं। और कबीर कहते हैं कि प्रेम जैसी चीज सिर दिए बिना नहीं मिलती, सिर कटाना पड़ता है, इतनी है कीमत उसकी, इतनी कीमती चीज आप प्रतिबंधित किए जाते हो, यानी आप उसकी वैल्यू ही नहीं जानते। प्रेम और प्रार्थना जैसी अभूतपूर्व चीजें जो सिर के कटने के बिना मिलती ही नहीं, उनको आपने अपेक्षित कर दिया है। लव जिहाद का नाम देकर। आदमी को स्त्री से प्रेम होता है, स्त्री को आदमी से प्रेम होता है। नैसर्गिक घटना है, इसमें हिंदू मुसलमान कहाँ से आ गए भाई? लड़ाई झगड़े हिंदू हिंदू या मुसलमान मुसलमान के बीच में नहीं होते क्या? लेकिन जब कोई विरला केस आ जाता है तो ये लोग धर्म के नाम पर उपद्रव खिलार लेते हैं। उससे कितने ज्यादा गुणा केस उसी धर्म में रोज होते हैं। जब ये बोलते तक नहीं, कहते भाई अदालतों में जाओ। और जब कोई धर्म के अंदर ऐसी बात होती है तो ये लोग खुद झगड़ा करना शुरू कर देते हैं धर्म के नाम पे। धर्म प्रेम का अतिरेक है। प्रेम जब पूर्ण होता है, फलों से लद जाता है, फूलों से लद जाता है, तो वो धर्म हो जाता है। प्रेम का अतिरेक धर्म है और ये प्रेम ही को मिटाए जाते हैं। खुद तो कभी प्रेम कर न सके और ईश्वर ने कभी इन पर इतनी करुणा की नहीं कि इनके हृदय में प्रेम उपज सके। तो प्रेम विहीन हृदय को, शून्य हृदय को, व्यथित हृदय को लेकर ये संसार में चक्र लगा रहे हैं। दूसरा प्रेमी जो मिलता है इन्हें, उन्हें दंडित कर रहे हैं। काश इन्हें प्रेम की एक झलक मिल गई होती तो समझ आ गया होता कि ये है क्या। फिर लव जिहाद जैसी बात कभी ना होती। प्रेम की शुरुआत में ही आप उसका गला घोंट दोगे तो प्रेम परमात्मा बन कैसे पाएगा? शराब को शुरू से ही घूंट चखना बंद कर दोगे तो उस परम शराब के झरने में, समुद्र में कैसे समा पाओगे? तुम्हारे पास संसार में और जरिया भी क्या है? इन्हीं चीजों से ही तो तुम सीख पाओगे, और इन्हीं चीजों को तुम्हारे धर्म गुरुओं ने निषेध कर दिया है। पत्थर की हो गई है दुनिया, जबकि चाहिए थी द्रवित हृदय से। पत्थर हृदय दुनिया नहीं होनी चाहिए थी, आज पत्थर हृदय हो गई है। क्यों हो गई है? तुम्हारे धर्म गुरुओं के कारण। इन्होंने वो वो रास्ते सारे बंद कर दिए हैं जो तुम्हारे हृदय को द्रवित करते थे। प्रेम इन्होंने बंद कर दिया जो स्वाभाविक रूप से होता है। आपको पता है कि प्रेम कभी कोई कर नहीं सकता। प्रेम ईश्वर की तरफ से उतरा करता है। आप चले जा रहे हैं आराम से अपनी मस्ती में, कोई खबर नहीं। अचानक आपकी आंखें उठती हैं और उधर से दो आंखें उठती हैं और चार हो जाती हैं। ना आपको पता ना उसको पता। कसूर किसका? तुम अपने स्वभाव में छलांग ले लिए होते हो दोनों ही, और वो प्रेम हो जाता है। वो कहलाता है प्रेम। यानी प्रेम का अर्थ अपने अंतरंग स्वभाव को छू लेना। दोनों ही व्यक्ति अपने अंतरंग स्वभाव को उस घड़ी में छू लेते हैं। और ध्यान रखना, एक बार का प्रेम वो जो अंतरंग घड़ी है उसके बाद कभी नहीं आते। उस डिग्री पे तुम्हारे कारण, तुम्हारे समाज के कारण, तुम्हारे धर्म गुरुओं के कारण डिग्री घटती ही जाती है। फिर तुम उस प्रेम को कैद कर लेना चाहते हो, बांध लेना चाहते हो। बस अब प्रेम हो गया है, ये तो बहुत सुंदर दृश्य है, मैं इसको कैद कर लूं, मैं अपनी तिजोरी में बैठा लूं। वो घटना फिर कभी नहीं घटती। फिर तुम उस घटना की लकीरों को पीटते रह जाते हो। सांप गया, सांप की लकीर छूट गई, लाख पीटे जाओ, अब नहीं आने वाला है, क्योंकि वो घटना घटी थी, तुम अज्ञात में खोए हुए थे, तुम्हें पता ही नहीं था। और सदा ही तब घटती है जब तुम्हें पता ही नहीं होता अगले क्षण क्या होता है। प्रेम और एनलाइटनमेंट, समाधि की अवस्था तुम्हें एक क्षण पहले भी नहीं पता होता कि कब घटेगी। प्रेम भी बिल्कुल ऐसे ही पता होता। तुम देख लेना, जिन्हों जिनको भी प्रेम हुआ है उनसे पूछिए, एक क्षण पहले उनको पता था कि अगले क्षण में तुम प्रेम की अवस्था में डूब जाओगे? वो कहेंगे नहीं। समाधिस्थ व्यक्ति जितने हुए उनसे पूछे कि समाधि लगने से पहले आपको एक क्षण पहले पता था कि अगले क्षण समाधि लग जाएगी, मैं उस अवस्था को उपलब्ध हो जाऊंगा? नहीं, वो कहेंगे नहीं। महावीर खड़े हैं, बैठने जा रहे हैं, उस अवस्था में है जिसे गोदोहासन कहते हैं, और समाधि लग जाती है। बुद्ध सो के उठे हैं, भोर का तारा देखे हैं, समाधिस्थ हो जाते हैं। क्या हुआ? अरे दास गुणगान कर रहे हैं प्रभु का, कुछ पता नहीं है। ऐसी ताड़ी लगी, प्रेम घटित हो गया, समाधि में चले गए, वो परम प्रेम की अवस्था घट गई। बिल्कुल नहीं पता था, उससे पहले सिर्फ अपना काम किए जा रहे थे। ऐसा ही कबीर के साथ घटा, चदरिया बनते बनते। ऐसा ही नानक के साथ घटा। रात्रि सोए नहीं, जागते रहे, सारी रात पीहू पीहू के साथ कंपटीशन करते रहे और दूसरे दिन घटना घट गई।
तीन दिन उस अवस्था में पड़े रहे। प्रेम और समाधि ऐसी अवस्थाएँ हैं जो आपके वश में नहीं और आपको पता नहीं होता कि कब घटेंगी, अगले क्षण में भी घट सकती हैं। अगला क्षण आपका समाधि का क्षण हो, कौन जानता है? कोई नहीं जानता। अगला क्षण आपका प्रेम का क्षण हो, कोई नहीं जानता। वो तुम्हारा प्रेम नहीं, वो अटैचमेंट होती है। जो तुम जिसे प्रेम कहते हो वो बाहर की अट्रैक्शन होती है। मैं सच के प्रेम की बात करता हूँ। तुमने भीतर की घटनाओं को बाहर के रूप देके, शब्द देके उनको विकृत कर दिया है। मैं भीतर की अवस्थाओं की, भीतर के अनुभवों की बात कर रहा हूँ। एक प्रेम भीतर से आके घटता है, उसका व्यक्ति को कोई पता नहीं होता। तुम्हें तो सब पता होता है, तुम तो अच्छी तरह से देखभाल लिए करते हो, वो प्रेम नहीं होता। प्रेम तो वो होता है जो पता नहीं कौन है, पता ही नहीं कौन है। जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजै सो हरि का होई। ये हरि प्रेम का दूसरा नाम है। प्रेम में डूब के जाति पाति का बाद में पता चलता है कि तुम्हारा समाज उसे जाति पाति का कौन सा नाम देता है। ये तुम्हारे समाज की विकृतियाँ हैं। ये प्रेम को दूषित कर देती हैं। प्रेम को दूषित ही नहीं, मार दिया करती हैं। तुमने व्यवस्था ही ऐसी बना ली। प्रेम परमात्मा की परछाई है। इसी परछाई ही से तो तुम जान पाओगे कि कोई है जिसकी ये परछाई बन रही है, और इस परछाई को पकड़ कर ही तुम, इसी का अवलंबन लेकर ही तुम परमात्मा तक पहुँच पाओगे। ये प्रेम के अनुभव इतने मीठे हैं तो परमात्मा का अनुभव कैसा होगा? तो हम समझा सकते हैं कि प्रेम किया, हाँ हुआ, बस जो प्रेम हुआ तुम्हें जितना रस मिला उससे अनंत गुणा रस परमात्मा में है। तुम ऐसे बदनसीब हो, तुम्हें प्रेम तक की घटनाएँ भी नहीं उतरती हृदय में।
तो कैसे सोच पाओगे कि परमात्मा तुम्हारे हृदय में उतर जाएगा? तुमने शराब ही नहीं पी, कैसे सोच पाओगे कि उस शराब के समुद्र में कभी गोता लग जाएगा? तुम अंतरंग क्षणों में ही नहीं गए, लंगोटी बाँध के फिरते रहे, तुम्हें क्या पता चलेगा कि वो महारास का स्वाद कैसा होता है? तुम क्षुद्र को चखने से मना किए हो, तुमने क्षुद्र को सदा ही अपमानित किया है। तुमने तो शूद्र की जाति तक बना दी। तुम शूद्र अनुभवों को सदा ही तिरस्कृत कर तिरस्कृत करते रहे हो। और इस तिरस्कृत भावना के कारण तुमने विराट को खो दिया, क्योंकि तुम्हें पता ही नहीं होता कि बड़े दूर तक जो धागे जाया करते हैं, उनकी कोई छोर छोटी सी हुआ करती है, जहाँ से उस छोर को पकड़कर ऊपर चढ़ जाता है। फिर आगे रस्सा थोड़ा मोटा हो जाता है, फिर आगे परम विशाल, फिर स्टेनलेस स्टील के रस्से हो जाते हैं जो कभी टूटे से टूटते नहीं। लेकिन शुरुआत तो कच्चे धागों से हुआ करती है। जितने छोटे छोटे ये झलकें थी, इनको तुमने आने से रोक दिया। इसलिए तो संसार में आज इतनी घृणा है और तुम चिल्लाए जाते हो कि संसार में इतनी घृणा है, इतनी नफरत है। सब तुम्हारी बनाई हुई है, तुम्हारी उपज है, तुम भागीदार हो। तुमने क्यों मानी ये व्यवस्था? तुमने ये व्यवस्था मानी, तुमने इसे मानने से इनकार नहीं किया, इसलिए आज तुम इस दुर्गति में हो। प्रेम से भरपूर होना चाहिए, क्योंकि वो जगत के कण कण में है। ईशा वास्य मिदम सर्वम यत किंच जगत याम जगत। वो प्रेम तो इस जगत के कण कण में है, कण कण ही प्रेम। तुम तो प्रेम की क्षुद्रतम घटनाओं के शुरुआत होते ही उसका गला घोंट देते हो।
छोटा बच्चा गर्भ में अगर लड़की है, कितनी सुरक्षित होती है मां की कोख में, और तुम ऐसे जल्लाद हो कि उसको काट के पेट के बाहर फेंक देते हो, और तुम अपने आप को धार्मिक कहलाते हो। सुबह भगवान के आगे पूजा की थाली लेके चले जाते हो। अपने आप को अहिंसक कहते हो। अपने ही बच्चों का कत्ल करने वालों तुम अहिंसक हो। देखो, कतार में सबसे पहले खड़े हुए मिलेंगे ये लोग। लड़की को जन्म देने से रोक दिया, लड़की का वध करके आए, और अगर किसी गैर ने वध कर दिया तो उसे फांसी होनी चाहिए। आप समूह देखना ऐसे लोगों का। अगर किसी ने लड़की से रेप करके वध कर दिया, उसको फांसी की डिमांड करेंगे, और खुद ही अपने बच्चों को काट के आए होंगे किसी वक्त। जब वो निराश्रित थी, सिर्फ उसे तुम्हारा सहारा था एकमात्र, और उस निर्बल प्राणी को जो सिर्फ तुम्हारे आश्रित था, तुमने समाज के भय से उसके छोटे-छोटे अंग काट दिए और तगमा लगाए बैठे हो, अहिंसो परमो धर्म। करके आए हो परम अधर्म, नाम देते हो परमो धर्म। अहिंसा परमो धर्म। वध करने की प्रेरणा देते हो तुम अहिंसक लोग। कैसे? लड़की के साथ दहेज मांगोगे शादी में तो प्रेरणा किसने दी लड़की का वध करने की, बताओ? जब किसी पुत्री के पिता को शादी करने के बाद फांसी लेना पड़े तो तुम अहिंसक हुए।
कंस का दूसरा रूप हो तुम। उसका पता तो चलता था कि देवकी की पुत्रियों को ये दीवार के ऊपर टकरा के मार दिया करता है और भगवान कृष्ण ने उसका वध कर दिया। तुम्हारा वध कौन करेगा? करती है प्रकृति। तुम अपना काम करते रहो, प्रकृति अपना काम करती रहेगी। फिर कहते हैं कि दुनिया में इतना दुख क्यों है? सब जानते हैं कि क्यों है, पूछते हैं हमसे आके कि Baba Ji दुनिया में इतना दुख क्यों है? सब तुमने पैदा किया है। तुम्हारे समाज ने, तुम्हारे समाज के समूह ने बैठ के कभी विचारणीय बात ही नहीं की। जो विचारणीय बातें नहीं की, नहीं है, वो सदा ही उनके ऊपर विचार किया है। तुम जिम्मेवार हो। वो जो लड़कियाँ गर्भ में से काट दी जाती हैं, उनके जिम्मेदार तुम दहेज को मांगने वाले लोग हो। अरे लड़की दे दी, पाल के, पोस के, ये कम गिफ्ट है तुम्हारे लिए। एक जीवंत प्रतिमा दे दी तुम्हें, और तुम मृत प्रतिमाओं के शौकीन हो। तुम्हें डॉलरों की खनखनाहट भी साथ चाहिए, तुम्हें सोने की चमकाहट भी साथ चाहिए, लेकिन तुम इतने दुष्ट हो कि तुम्हारे की भीतर की आत्मा सब समाप्त हो गई है। आत्मा नाम की चीज महान कीचड़ के तले दब के रह गई। आत्मा की आवाज दबी ही नहीं, खत्म कर दी गई है। उसकी चीख तक नहीं निकलती बाहर। तुमने ऐसे इंतजामात कर दिए। शराब पीते हो, बिल्कुल पियो, शुभ है। जुआ खेलते हो, बहुत शुभ है।
छेड़छाड़ करते हो, अति शुभ है। कोई आमंत्रित करता होगा ना तुम्हें। हाँ, अगर ऐतराज होता हो तो फिर तो मैं भी ठीक ना कहूँगा। अगर सहमति से तुम छेड़छाड़ करते हो, उसको मैं इनकार ना कर पाऊंगा। नैसर्गिक प्रक्रिया है, बलात्कार नहीं है। आपने कभी भगवान कृष्ण की जीवनी में पढ़ा? अपने जीवन में हजारों रानियां रखने के बावजूद कभी उनकी शिकायत आई कि उन्होंने कभी किसी से बलात्कार किया? ध्यान से समझना। रुक्मणी का पत्र जाता है कृष्ण के पास। रुक्मणी की शादी तय हो गई है। बुआ के पुत्र के साथ, शिशुपाल के साथ। शिशुपाल बारात लेके आएगा, रुक्मणी को ले जाएगा। घोर विपदा के वेला में प्रेम पाती जाती है कृष्ण के पास। हे नाथ, मैं आपसे प्रेम करती हूं, मुझे कल शिशुपाल ब्याहने के लिए आ रहा है, मुझे आओ आके मेरा अपहरण करके ले जाओ। ये पाती थी रुक्मणी के द्वारा लिखित, पहुंचा दी गई दासी के द्वारा। कृष्ण ने पढ़ी, बलराम को साथ ले गए, रुक्मणी को अपहृत करके ले आए। रुक्मणी कहने लगी कि ठहर कृष्ण, तुम पीछे बैठो, रथ को मैं चलाऊंगी, घोड़ों को मैं हांकूंगी, तुम पीछे बैठो, नहीं तो तुम बदनाम हो जाओगे। लोग कहेंगे कृष्ण ने रुक्मणी का अपहरण कर लिया। अपहरण तो मैंने तुम्हारा किया है कृष्ण। बात सच भी थी। रुक्मणी बड़ी, इसीलिए तो रुक्मणी सबसे ज्यादा प्रिय थी उसे।
रुक्मणी इतनी सत्य वक्ता थी कि रुक्मणी ने कहा, कृष्ण, तुमने मेरा अपहरण नहीं किया है। प्रिय, मैंने तुम्हें अपहृत किया है। मैंने मेरी इच्छा पूर्ति की है। इसीलिए तुम्हारे ऊपर दोष न लग जाए कहीं। ये कलंक मैं अपने सिर के ऊपर ही रखूँगी। घोड़ों को मैं हाँकूँगी। और घोड़ों की डोरी रुक्मणी ने पकड़ ली। राजपुत्री थी, अच्छी तरह से घोड़ों को चलाना जानती थी। रथ हाँके थे उसने, कुशलतापूर्वक रथ को हाँक के लेके। रुक्मणी का अपहरण कृष्ण ने नहीं किया, बल्कि कृष्ण का अपहरण रुक्मणी ने किया। कुछ बातें देखने में और और वास्तव में कुछ और होती हैं। बहुत से आपको सतपुरुष मिल जाएँगे, सत्संगों में बैठे हुए, जो अपने बच्चियों का कत्ल किए होंगे। मुखिया हैं, प्रधान, आध्यात्मिक केंद्रों के। मैं आपको नाम नहीं गिनाना चाहता। शराब पीते हो, शुभ। मेरी प्रज्ञा की कसौटी पर तुम खरे उतरते हो। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, मेरे लिए तुम प्रशंसा के पात्र हो। क्यों? क्योंकि तुमने कम से कम सच तो बोला। यहाँ तो व्यभिचारी व्यक्ति नकाब ओढ़ लेते हैं सच्चरित्रता का। तुम सच तो बोला, और जहाँ सच है वहाँ जीत है, सत्यमेव जयते। शराबी हो, सत्य तो बोला। जुआ खेलते हो, सत्य तो बोला। और जो सत्य बोलने का दुस्साहस कर सकता है, वो ही हमें ज़रूरत है ऐसे ही जुएबाजों की, क्योंकि हमने तुम्हारी गर्दनें दांव पे लगानी है।
सच में गर्दनों की हमें आवश्यकता भी नहीं है। हम जो गर्दनों के पीछे तुम्हारे अहंकार का किला फंसा हुआ है, वो चाहे गर्दनें टूटेंगी तो साथ में वो किला भी निकलेगा। हम उसके दुश्मन हैं, हमें उसकी बलि चाहिए। और जब तुम्हारे भीतर इतना भी हौसला न होगा दांव पे लगाने का, तो तुम उस परम को पा कैसे सकोगे, उस प्रेम को पा कैसे सकोगे? सैकड़ों हजारों वर्षों से हमारे ऋषिगण कहते आए हैं, जिन्हें तुम ऋषि कहते हो, जिन प्रेम की तिन प्रभु पायो, तिन प्रभु पायो। तुम सुनते हो, तुम बोलते हो, रोज बोलते हो, हृदयस्थ नहीं होता, कंठस्थ हो जाता है, कंठ तक रह जाती है बात, हृदयस्थ नहीं होती, हृदय में नहीं उतरती। और जो बात तुम्हारे हृदय में नहीं उतरी वो कंठस्थ करने का कोई अर्थ नहीं होता। कंठ तक बात रह जाए, रह जाए। आपने देखा भगवान कृष्ण को नीलकंठ कहते हैं। भगवान कृष्ण ने जो हलाहल समुद्र मंथन से निकला था उसको कोई पीने को तैयार नहीं था। कौन पिए जहर को? अमृत के लिए सब फिर रहे हैं हमारे हमारे, जहर कौन पिए? शिवाय। जहर का प्याला हाथ में लिया और गट गट करके पी गए, कंठ में रख लिया, नीलकंठ कहलाए। इसलिए बाकी देव शिव महादेव जहर को भी उतने ही प्रेम से पी लेते हैं जितने अमृत। अमृत की तो आकांक्षा ही ना की। इस महादेवता ने तो हलाहल ऐसे पी गए जैसे अमृत भी आप नहीं पी सकते, इतनी उत्कंठा के साथ वो पी गए हलाहल, नीलकंठ कहलाए। लेकिन वो जहर उन्होंने हृदय में नहीं उतारा, यानी उन्होंने बदला लेने की चेष्टा नहीं की। ये एक आपको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के रूप में उपदेश था।
लेकिन आप नहीं समझ पाते क्योंकि बोलने वालों ने वो जलेबी में रस भर दिया। जलेबी को देखते हो आप टेढ़ी मेढ़ी और छोड़ देते हो कि इसके भीतर कोई रस भी हो सकता है। इस वक्र गति की, वक्र आकृति की चीज के भीतर रस भी हो सकता है मीठा, तुम छोड़ दिया करो। लेकिन बड़े मीठे रस हैं इनके भीतर। शिव का नीलकंठ इस बात का उपदेश आपको देता है कि अगर अपमान का जहर पीना भी पड़े तो गल से नीचे मत उतरने देना, हृदयस्थ मत कर लेना उसको, बदले की भावना मत पाल लेना, बस कंठ तक रख लेना, कुछ नहीं बिगड़ पाएगा। अगर कोई आपके साथ दुर्व्यवहार करता है, नीलकंठ हो जाना, हृदय मत, हृदय तक मत पहुँचने देना। बदला लेने की भावना हृदय में मत रख लेना। जब हृदय तक पहुंचेगा नहीं आपका जहर, तो हृदय तक पहुँचने वाला न पहुँचने वाला जहर आपको बदला लेने की प्रेरणा ना देगा। सिर्फ कंठ तक रखना, हृदय में जहर को उतरने मत देना, क्योंकि अगर हृदय में उतर गया तो तुम्हारे आचरण में आ जाएगा। जिस चीज को तुम आचरण में लाना चाहते हो उसको हृदय में ले जाना, अमृत को हृदय में ले जाना ताकि तुम अमृत बांट पाओ। करुणा को हृदय में ले जाना ताकि तुम अमृत और करुणा बांट सको। तुम्हें कोई अपमानित कर दे, कर दे, सुन लेना, बस कंठ से नीचे मत जाने देना। ये आदेश और उपदेश भरा हुआ है शिव के जीवन के भीतर नीलकंठ के रूप में। शिव के जीवन के साथ बहुत सी घटनाएँ हैं जो कि उल्लेखनीय हैं, लेकिन वक्त की कमी के कारण प्रसंग सदा ही लंबे हो जाते हैं। और मुझे आप सुनते भी हो और मुझे आप कहते भी हो, बाबा प्रसंग थोड़े छोटे नहीं हो सकते। मैं क्या करूं, मजबूर हूं। हृदय में आई हुई बात को रोक नहीं सकता, मेरी मजबूरी है। क्षमा प्रार्थी हूं, सुन लिया करो।
शराब पीता हूँ, जुआ खेलता हूँ, छेड़छाड़ भी कर लेता हूँ, कोई बात नहीं, चलेगा। एक चौथी चीज़ भी ले आओ। क्या? विरहा की अग्नि भी प्रकट कर लो, उससे मिलने की इच्छा भी प्रगाढ़ कर लो, कोई बात नहीं। दोष कितने भी प्रबल हो, जहर कितना भी ताकतवर हो, अमृत के आगे उसकी तनिक भी नहीं चलती। अमृत जिला ही देगा तुम्हें, अमृत तुम्हें ज़िंदा कर ही देगा। और वो अमृत ही क्या जो कि जीवन ना दे दे। तुलसी ने कहा है, भला भलाई पेल है, नीच लहाइए नीच, सुधा सराइए अमृता। वो सुधा ही क्या, वो अमृत ही क्या, जो कि तुम्हें अमर न कर दे। गरल सराइए नीच, और वो जहर ही क्या जो तुम्हें मरण मारने में उत्सुक न हो। सुधा सराइए अमृता, गरल सराइए मीच। घबराना मत, लाख बैल हैं तुम में। ईश्वर के दरबार में आपको आमंत्रण है खुला। लोभियों को, वणिकों को, व्यापारियों को, जोड़ने वालों को, इकट्ठा करने वालों को। भगवान बुद्ध ने कहा, भगवान महावीर ने कहा, भगवान पतंजलि ने कहा, एक बड़ा प्यारा शब्द, अस्तेय तो कहा कहा, चोरी मत करो। अपरिग्रह भी कहा, परिग्रह मत करो, जोड़ो मत। बड़ी प्यारी बात कही, क्योंकि जब तुम जोड़ोगे तो किसी का हक खा लोगे, और जब कोई भूखा सोता है तो उसका पाप तुम्हें लगता है, याद रखना, एक ना एक दिन कर्मी आपो अपनी के नेड़े के दूर, देर अबेर आपको ही भोगना पड़ेगा। जहाँ भी जिस भी बस्ती में कोई भी भूखा सोता है, वहाँ बस्ती ही बस्ती से खुदा नाराज होता है। किसी ने चुरा ली होगी उसकी रोटी, जो आज वो भूखा मर रहा है। किसी बस्ती में किसी मोड़ पर अगर कोई भूखा सोता है, पूरी बस्ती उसकी जिम्मेवार है। वहाँ बस्ती ही बस्ती से खुदा नाराज होता है। हमारे देश में जो कोई मर रहा है, हम बराबर के गुनाहगार हैं। जब तक हमें ये बात हृदयस्थ नहीं होती, तब तक हम जागेंगे नहीं, हम गरीबों को मरने ही देंगे। हमें एक दिन जागना पड़ेगा इन मरने वाले लोगों के लिए जो कि नाजायज मर रहे हैं, इनका कोई कसूर नहीं। इनकी रोटी किसी ने लॉकर्स में बंद कर ली है, वो लॉकर्स हमें खुलवाने पड़ेंगे। याद रखना मेरी बात को। कई व्यक्ति मुझसे कह देते हैं, आप प्रसंग से बेप्रसंग हो जाते हो। नहीं, उनकी समझ है। प्रसंग से बेप्रसंग मैं कभी नहीं होता। अगर मैं प्रसंग से बेप्रसंग हुआ तो फिर ऐसा समझना कि सभी संत जो पहुँचे उस दिव्य तत्व तक सभी अप्रसंग हुए। बाबा नानक ने कहा, वंड छको। इसका अर्थ भी यही था कि लॉकरों में कैद मत होने दो, किसी को भूखे मत मरने दो, बांट के छको। अगर उन्होंने राजनीतिक बात में कहा, ऐती मार पई कुरलाने तै की दर्द ना आया, तो ये बात राजनीतिक थी या आध्यात्मिक? ये बात राजनीतिक थी, बाबर के जुल्मों के लिए बोली गई थी। आप समझने में गलती कर देते हो, आपने इतिहास को ठीक से मनन नहीं किया। कैसे हो सकता है संत बैठा हो, उसके सामने ऐसा दुष्व्यवहार होता हो, ऐसे दुराचार होते हो, वो मौन बैठा रहेगा, देखता रहेगा, ये संत क्या हुआ, संत क्या हुआ? गुरु गोविंद सिंह जी का एक शब्द है, पुरजा पुरजा कट मरे, सूरा सोई जानिए, जो लड़े दीन के हेत। प्रबल के तो साथ साथ आप हो लेते हो, जिसके भीतर ताकत है, जिसके पास शक्ति है, उसके साथ तो आप होते ही हो। लेकिन अशक्त के साथ कौन होता है, ये बाबा बोलते हैं, गुरु गोविंद सिंह। सूरा सोई जानिए, सूरवीर उसको ही जानो जो लड़े दीन के हित, जो दुखियार, जो दुखी व्यक्ति, अबला निर्बल के लिए जो लड़ता है वो ही शूरवीर है। अपने लिए तो सब लड़ते हैं, दूसरे के लिए कौन लड़ता है, वो ही सूरवीर है। गुरु गोविंद सिंह कहते हैं, सूरा सोई जानिए जो लड़े दीन के हित। और यहीं बस नहीं होते, आगे के शब्द तो बहुत कमाल के हैं। पुरजा पुरजा कट मरे। तुम बोलने तक की बातों को इग्नोर कर देते हो, तुम्हारी श्रद्धाएँ भंग हो जाती हैं। इन छोटे से शब्दों से तो क्या खाक श्रद्धा होगी तुम्हारी। तुम श्रद्धाएँ बनाना बंद कर दो अगर इतनी जल्दी से टूट जाती हैं तो। सूरा सोई जानिए जो लड़े दीन के हित, पुरजा पुरजा कट मरे कब हूँ ना छांडे खेत। अपने विचारों को, अपनी श्रद्धा को, अपनी भीतर की आत्म की स्थिति को कभी नहीं खोता वह व्यक्ति पुरजा पुरजा कट मरता है और कट मरे। गुरु तेग बहादुर ने किससे जमीन बांटनी थी, क्यों शीश बलिदान कर दिया? गुरु गोविंद सिंह जी ने परिवार पूरा का पूरा समाप्त कर दिया। क्या उसके नाम तुमने लाल किला लगवा दिया, बता दो मेरे को। उसके बच्चे अगर लाल किले पे आज कोई निशान उनका धार्मिक, जिन्होंने शीश बलिदान किए, लगा देते हैं तो तुम उत्पात मचा देते हो। तुम्हें समझ नहीं आता कि ये धर्म है, ये धार्मिक चिन्ह है, तुम्हारे हिंदू धर्म का गौरव है, तुम्हारे हिंदू धर्म का रक्षक है। तुम्हें ये समझ नहीं आता किसके लिए लड़े, किसके लिए शीश बलिदान किया गुरु तेग बहादुर ने, किसके लिए चार पुत्र कुर्बान किए गुरु गोविंद सिंह ने।
कभी आत्म केंद्रित होकर बैठना, गुफाओं में एक आँख से समाधि लगाने का यत्न मत करना। एक आँख से समाधि लग भी नहीं सकती। मेरा चैलेंज है इस बात का, अगर कोई एक आँख से समाधि लगा के दिखा दे, भिड़ेंगी तो दोनों आँखों में भिड़ेंगी, एक आँख से तो शरारत हुआ करती है। पुरजा पुरजा कट मरे, कब हो न छांटे खेत। छोटी छोटी बातों के लिए आप सिर उतारने पे उतारू हो जाते हो। अरे इतना भी हक ना रहा उनका। तुम एक पुत्र की कुर्बानी करके तो देखो, उसकी आँख में एक बिंदु ना आया पानी का। चार पुत्रों की लाशें उसके सामने पड़ी हैं, उसको खुद को पीठ में छुरा घोंप दिया गया, उसके बाप का सिर वो झोली में लेके भागा। तुम्हारी प्रज्ञा बिल्कुल समाप्त हो गई है, या कि तुमने इतिहास पढ़ने में गलती कर ली है, या कि तुम्हारे भीतर का लहू लाल से सफेद हो गया है, या कि तुम उसके वंशजों में ही नहीं हो, तुम उनके वंशजों से बाहर के वंशज हो। कुछ जवाब है तुम्हारे पास? नहीं, तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं। और तुम इन परम पवित्र आत्माओं को, जिनको मैं श्रद्धा पूर्वक नमन करता हूं, तुम इनका कभी भी ऋण उतार न सकोगे। तुम्हारी आने वाले लाखों लाखों पुश्ते इस परिवार का तुम ऋण कभी नहीं उतार सकोगे। गुरु तेग बहादुर के परिवार का ऋण तुम कभी नहीं उतार सकोगे। अरे छोटे छोटे बच्चे, पांच पांच साल के बच्चे जिसने कुर्बान कर दिए, तुमको बिल्कुल ही शर्म नहीं है, हया खत्म हो गई है तुम्हारी। शराब पीता हूं, बहुत शुभ, छेड़छाड़ करता हूं, कोई बात नहीं। अगर ऐतराज योग्य बात करते हो तो बात है, अगर ऐतराज योग्य कोई काम नहीं करते तो कोई बात नहीं, सब चलेगा।
नशा करते हो, मैं तुम्हें परम नशे की ओर, मेरे काम में सहायता हो गई। छेड़छाड़ करते हो, मेरे काम में सहायता हो गई। मैं तुम्हें बड़े आनंद की बड़ी रास, महारास की तरफ इशारा कर सकूंगा, मुझे सहायता मिली। जुआ खेलते हो, हाँ मुझे भी तुम्हारा सिर चाहिए, मुझे भी तुम्हारे भीतर प्रेम पैदा करना है, और शीश दिए के बिना प्रेम पैदा नहीं होता। प्रेम ना बाड़ी उपजै, प्रेम ना हाट बिकाए, बनिए की हट्टी पे नहीं मिलता प्रेम। राजा प्रजा यही रुचे, राजा को चाहिए या प्रजा को चाहिए, उसकी कीमत क्या है? शीश दे ले जाए, सिर दे दे ले जाए, चलेगा। तुम्हारे ये सभी जिन्हें तुम विकार कहते हो, मेरे लिए पुरस्कार हैं। दुनिया तुम्हें विकार कहती होगी, उनकी बातों से मत घबराना। समाज के मापदंड ओछे हैं, गलत हैं। सही मापदंड मैं जानता हूं। ये मापदंड, ये तुम्हारी जिन्हें तुम विकार कहते हो, मेरे लिए विकार नहीं, मेरे काम में सहायता देने वाले। मैं तुम्हें इशारा करने में ज्यादा सुखाई महसूस करूंगा। मैं सुखपूर्वक तुम्हें आनंद से तुम्हें इशारे करने में समर्थ हो पाऊंगा, अगर तुम में ये अवगुण हैं समाज के हिसाब से। Baba Ji मैं शराब भी पी लेता हूं, मैं जुआ भी खेल लेता हूं, मैं छेड़छाड़ भी कर लेता हूं, चलेगा। क्या मैं परमात्मा को प्राप्त कर सकता हूं? क्यों नहीं? तुम ही तो योग्य हो। मेरी दृष्टि में तुम सबसे पहले लाइन क्यू में सबसे पहले खड़े हुए व्यक्ति हो। सबसे ज्यादा योग्यता नंबर वन तुम्हारी, मेरी दृष्टि तक शीश देने तक की अगर तुम्हारे में हिम्मत है, जुए पे दाव पे लगा देने की तुम्हारे भीतर प्रज्ञा है, इतना जरिया है तुम्हारे भीतर कि तुम अपने सिर को दांव पे रख दो, मेरे काम के हो।
जरा भी फिक्र मत करो, बूंद शराब की ढाल ली है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये भी मेरे काम का है। तुम कहते हो क्या मैं परमात्मा तक पहुँच सकता हूँ? तुम ही परमात्मा के सही योग्य हो, तुम में ही सही योग्यताएँ हैं जो होनी चाहिए मेरी दृष्टि में। प्रयासित को त्यागो, हीनता को, हीन भावना को छोड़ दो, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स लेके आओ, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को छोड़ दो। तुम योग्य हो, तुम योग्यतम हो। नंबर वन तुम्हारा, क्यू में सबसे पहले तुम्हारा नंबर। प्रायश्चित बंद करो, अपने आप पर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में आना बंद करो, हीन भावना महसूस करनी समाप्त करो। तुम योग्य हो, परम योग्य हो। आपने पूछा, और यह प्रश्न सिर्फ तुम्हारा ही नहीं है। बहुत से व्यक्ति समाज इनको क्योंकि दुर्गुणों का नाम देता है, इसलिए इस तरफ जाते ही नहीं। अगर जाते हैं तो समाज उन्हें कहते हैं कि देखो 900 चूहे खा के बिल्ली हाजो को चल, बोलते रहने देना। योग्य ही तुम हो। ये बच्चों को गर्भ में कटवा पटा के आकर अपने आप को अहिंसा का लेबल लगाकर मंदिरों में बैठे हुए लोग फांसी पर चढ़ाने के योग्य हैं। सही पुरस्कृत करने वाले व्यक्ति तुम, क्योंकि तुमने झूठ तक ही नहीं बोला। चिंता त्यागो, हीन भावना त्यागो। बिल्कुल तुम योग्य हो, तुम ही योग्य हो। मेरी दृष्टि में मुझे ऐसे व्यक्तियों की आवश्यकता है। मुझसे तुम पूछ सकते हो, रास्ता शुरू से आखिर तक का मैं तुम्हारे साथ हूं।
वर्क तमाम हुआ और मदह बाकी है। वर्क तमाम हुआ और मदह बाकी है। कागज़ खत्म हो गया है और प्रशंसा अभी बाकी है। वर्क तमाम हुआ और मदह बाकी है, कागज़ खत्म हो गया है और प्रशंसा अभी बाकी है। सफीना चाहिए इस बहरे बेकरां के लिए। सफीना चाहिए इस बहरे बेकरां के लिए। सच तो इस प्रशंसा के लिए समुद्र की शाही और पेड़ों से कलमें लानी पड़ेंगी। असत गिरसिमम स्यात कज्जलम सिंधु पात्रे सुर तरवर शाखा लेखनी पत्र मुर्वी लिखती यदि गृहीत्वा शारदा सर्वकालम तदपि तव गुणानामीश पारम न याति। जिस चीज़ की मैं प्रशंसा करता हूँ, उस चीज़ को तुम भगवान शंकर की स्तुति के लिए प्रयोग करते हो। मैं इन संभावनाओं को, मैं इन तुम्हारी प्रतिभाओं को इतनी कदर देता हूँ। अपने आप को अयोग्य घोषित स्वयं में ही मत कर देना, तुम ही काबिल हो। उठो, जागो, अपनी हीन भावना को त्यागो। धन्यवाद।